Punjab विधानसभा चुनावों को लेकर सभी सियासी पार्टियां मतदाताओं को लुभाकर अपनी सियासी जमीन मजबूत करने में जुटी हुई हैं। इसी के तहत Punjab के मतदाताओं से कई लोक लुभावने वादे किए जा रहे हैं। साथ ही लोगों की समस्याएं सुनकर उनके समाधान का वादा भी किया जा रहा है। इसी कड़ी में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल Punjab के मोहाली पहुंचे। यहां उन्होंने धरना प्रदर्शन कर रहे शिक्षकों से मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने टंकी पर चढ़े शिक्षकों को नीचे उतरने के लिए कहा। साथ ही एक शिक्षक से मजाकिया लहजे में उन्होंने कहा, नीचे आ जाओ नहीं तो वो खुद धरने पर बैठ जाएंगे।
सुनते आए।
अच्छा, मेरे को अपना भाई मानते हो?
हाँ जी सर,
भाई मानते हो तो अब हमारी सरकार आ रही है कि नहीं आ रही?
आ रही है सर।
तो आ रही है तो हम कर देंगे ना, भरोसा है मेरे पे।
सर आप पे भरोसा, हम ये नहीं कहते कि आप पे विश्वास नहीं है सर, आपका तो हम सर दिल से शुक्रिया करते कि आप और भगवंत सर हमारे पास आए हमारा हाल पूछने के लिए सर। सर मैं एक लड़की हूँ, मुझे इतनी तकलीफ है जहाँ पे रहना, फोर्टी सेवन डेज हो गए सर, लेकिन किसी ने इस बात को नहीं समझा मेरी तकलीफ को सर।
तो मेरे पे ब... तो मैं इसीलिए आपके लिए आया हूं क्योंकि मेरे को आपकी चिंता है, आपके हेल्थ की चिंता है, आपके परिवार की चिंता है।
Yes sir,
हम आपको कुछ होने नहीं देंगे। आप आप नीचे आ जाओ, नहीं तो मेरे को धरने पे बैठना पड़ेगा।
शुक्रिया सर।
इस मौके पर केजरीवाल ने दिल्ली में चल रही आपकी सरकार का बखान किया। उन्होंने कहा कि उनकी दिल्ली में शिक्षा व्यवस्था बहुत अच्छी है, वहां के शिक्षकों को विदेशों में ट्रेनिंग दी जाती है।
मेरी मैं आपसे गुजारिश करने के लिए आया हूं। मुझे आज शर्म आ रही है पूरे समाज पे, पूरी व्यवस्था के ऊपर कि हमारे टीचरों को इस तरह से टंकी के ऊपर बैठ के और अपना प्रदर्शन करना पड़ रहा है। कितने दिन से बैठे हो आप लोग?
पैंतालीस दिन हो गए, फोर्टी सेवन।
सैंतालीस डेज। मैं आपसे बस विनती करने आया हूं कि अब आप अपना नीचे आ जाओ। आप बुखार भी आपको ऊपर अगर कुछ हो गया तो ठीक नहीं रहेगा। आप लोग नीचे आ जाओ और मैं आपको वादा करता हूं कि हमारी सरकार बनने के बाद जैसे दिल्ली में हमने सारे टीचरों के मसले हल करे, दिल्ली का सुना है ना, दिल्ली में शिक्षा बहुत अच्छी हो गई, वो हमने नहीं करी, टीचरों ने अच्छी करी है।
हाँ जी सर, यस सर,
टीचरों पे हमने भरोसा करा, टीचरों को हमने सारी सुविधाएं दी, स्कूलों में सारी सुविधाएं दी, तो वहां पे बहुत अच्छे हो गए। वहां हम टीचरों को विदेशों में भेजते हैं ट्रेनिंग करने के लिए, इंग्लैंड भेजते हैं, स्वीडन भेजते हैं, न्यूजीलैंड भेजते हैं।
हाँ जी सर।
मुझे बड़ा दुख है कि यहाँ पे पंजाब सरकार पानी की टंकी पे भेजती है अपने टीचरों को।
केजरीवाल ने प्रदर्शनकारी शिक्षकों से कहा कि आम आदमी पार्टी को Punjab में सरकार बनाने का मौका मिलना चाहिए। उन्होंने दावा किया कि दिल्ली में उनकी सरकार ने शिक्षा व्यवस्था में सुधार किया है और शिक्षकों के मुद्दों का समाधान किया है। केजरीवाल ने शिक्षकों की मांग नहीं मानने के लिए पूर्ववर्ती Congress और अकाली सरकार की आलोचना भी की।